लोग जन्माष्टमी के त्यौहार पर एक दूसरे को कृष्ण की तस्वीर जो है भेजते हैं और कृष्ण की तस्वीर कौन नहीं चाहता है घर में लगाना।
जी
आज हम जानना चाहेंगे महा उपाय के जरिए कि क्या आप बताने वाले हैं, क्योंकि बहुत कुछ खास है बताने के लिए।
जी बिल्कुल जी। आ, आज का जो महा उपाय है वो इस वजह से भी खास है क्योंकि वास्तु दोष एक ऐसी चीज है जिसका नाम आते ही आम आदमी बहुत ज्यादा भयभीत हो जाता है। उसे ऐसा लगता है कि कोई वास्तुशास्त्री आएंगे, कोई आचार्य जी आएंगे, वो हमारे घर में तोड़फोड़ करा देंगे, बहुत बड़े बड़े बदलाव करा देंगे जो एक आम आदमी की क्षमता से बाहर होता है। इस कारण लोग अपने घरों को वास्तु के द्वारा चेक कराने में, वास्तु निरीक्षण कराने में डरते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं। अच्छा, आपने ये भी अनुभव किया होगा दिव्यांश जी कि मैं जो उपाय बताता हूं वो बहुत ही सरल होते हैं, बहुत सस्ते होते हैं। खासतौर पर वास्तु के जो उपाय होते हैं वो बिना तोड़फोड़ के होते हैं, क्योंकि आम आदमी या जो आजकल के वास्तुशास्त्री जो कुछ पॉकेट बुक्स पढ़ करके वास्तुशास्त्री बन गए, वो इस बात को नहीं समझ पाते कि वास्तु में बिना सोचे समझे यदि आपने तोड़फोड़ करा दिया तो उस तोड़फोड़ से भी बहुत बड़ा दोष लगता है, जिसका निदान कर पाना बाद में बहुत मुश्किल हो जाता है। तो उसी क्रम में मैं आपके लिए आज जो उपाय लेकर के आया हूं वो बहुत विशेष है, क्योंकि ये जो महीना है, जो तिथियां चल रही हैं वो बहुत विशेष है। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे <clears throat> भगवान श्री कृष्ण की एक तस्वीर आपके घर का बड़ा से बड़ा वास्तु दोष दूर कर सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण का हर स्वरूप इतना सुंदर है कि उनके हर स्वरूप के दर्शन से मन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। ठीक उसी प्रकार से वास्तु के अनुसार घर में भगवान श्री कृष्ण की तस्वीर को, उनकी मूर्ति को लगाना या स्थापित करना बहुत ही शुभ माना गया है। तो आज मैं आपको बताता हूं कि किस प्रकार आप भगवान कृष्ण के स्वरूप को अपने घर में स्थापित करके शुभ फल प्राप्त कर सकते हैं, बड़े से बड़े वास्तु दोष को आप दूर कर सकते हैं। तो अब आइए चर्चा करते हैं कैसे कैसे कौन से स्वरूप को आपको किस स्थान पर लगाना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण का माखन खाता हुआ जो स्वरूप है, अगर आप उसे इस स्वरूप को रसोई घर में लगाते हैं तो रसोई घर का यदि बहुत बड़ा से बड़ा भी वास्तु दोष हो तो वो बहुत आसानी तरीके से, बहुत सरलता से दूर हो जाता है, ऐसा हमारे शास्त्रों का मत है। तो भगवान लड्डू गोपाल का जो स्वरूप है, अगर आपके रसोई में कोई दोष है तो आप पूर्व दिशा में उसे लगा दीजिए, वो उस दोष को दूर करेगा। संतान सुख की प्राप्ति के लिए श्री कृष्ण के बाल स्वरूप का चित्र किसी भी व्यक्ति को अपने बेडरूम में अपने सामने की तरफ लगाना चाहिए। अर्थात आप अगर दक्षिण की तरफ सिर करके सो रहे हैं तो उत्तर की दीवार पर आप लड्डू गोपाल का चित्र लगाएं, बाल गोपाल का चित्र लगाएं। आप प्रातःकाल पति पत्नी जब उठे तो सबसे पहला दर्शन आपको उनका मिलना चाहिए। इससे आपको संतान की प्राप्ति तो होगी तो होगी ही, आपके बेडरूम में जो वास्तु दोष होगा जिसके कारण से संतान प्राप्ति में बाधा आ रही है या ग्रहों की कोई ऐसी बाधा है, उसमें भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आपको ध्यान ये रखना चाहिए कि कृष्ण का फोटो स्त्री के लेटने के समय में बिल्कुल मुख के सामने की दीवार पर रहे तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिल सकता है। पति पत्नी दोनों के समक्ष होना चाहिए। यूं तो पति पत्नी के कमरे में पूजा स्थल <clears throat> बनवाना या देवी देवताओं की तस्वीर लगाना वास्तु शास्त्र में निषिद्ध बताया गया है, लेकिन राधा कृष्ण की तस्वीर को यदि आप अपने बेडरूम में लगाते हैं तो उससे आपके प्रेम भाव में वृद्धि होती है। जब आप इस युगल छवि को देखते हैं, जिस जिस प्रकार से जिस प्रेम भावना के साथ कृष्ण और राधा एक साथ खड़े होते हैं, तो आपके मन में भी ऊर्जा का, शुभ ऊर्जा का और प्रेम का संचार होता है, जो आप लोगों के बीच में बार बार होने वाले वाद विवाद को दूर करता है। तो जिन भी हस्बैंड वाइफ में, जिन भी कपल्स में बहुत ज़्यादा झगड़ा रहता हो, आपस में परस्पर प्रेम की कमी हो, टेंशन बहुत ज़्यादा हो, बात बात में आप लोग झगड़ते हो, तो ऐसे कपल्स को अपने कमरे में राधा और कृष्ण की मूर्ति या एक फोटो अपने सामने जरूर लगानी चाहिए, जिससे आपके दोनों पति पत्नी के बीच में प्रेम भाव में वृद्धि होगी। भवन में महाभारत के युद्ध दर्शाने वाली तस्वीर वास्तु शास्त्र के अनुरूप नहीं माना जाता, इसलिए ऐसे चित्र में ऐसे चित्रों को आप घर में मत लगाइए जिसमें श्री कृष्ण जो हैं वो अर्जुन के सारथी बने हुए हो या महाभारत से संबंधित कोई चित्र हो, ऐसे चित्र का प्रयोग नहीं करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण का चित्र आवासीय एवं व्यावसायिक दोनों ही स्थानों पर रखा जाना चाहिए। इससे सकारात्मक ऊर्जा का बहुत अच्छे से संचरण होता है, जिसका लाभ आप प्राप्त कर सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण की रासलीला के दृश्यों की तस्वीर को भवन में पूर्व दिशा में लगाया जाए तो बहुत अच्छा लाभ मिलता है। इसका प्रभाव परिवार के हर व्यक्ति पर बहुत ही शुभ पड़ता है। वसुदेव द्वारा कृष्ण जी को टोकरी में लेकर के नदी पार करने वाला जो दृश्य है, ऐसी फोटो यदि आप घर में लगाते हैं तो घर से कई तरीके की समस्या दूर हो जाती है। घर में कितनी भी आपस में घर के सारे लोगों में, परिजनों में यदि तनाव रहे तो इस चित्र को लगाने से वो तनाव दूर होता है। अगर आपके घर में धन का अभाव है तो अगर आप इस चित्र को लगाते हैं जिसमें वसुदेव बाबा ने उनको अपनी टोकरी में उठा रखा है, मस्तक पर रखा हुआ है, अगर आप ऐसा चित्र लगाते हैं तो आपका घर जो है वो हर तरीके से धन धान्य से परिपूर्ण रहता है। आपके घर में कभी किसी चीज की कमी नहीं हो पाती।
बिल्कुल पंडित जी, कोई तोड़फोड़ नहीं, कोई खर्चा नहीं और वास्तु दोष का निवारण हो जाए, इससे बढ़िया और क्या। आप स्टूडियो में आपने दर्शकों को इतनी अहम जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जय श्री कृष्ण।
और फिलहाल हमारे इस खास पेशकश पे इतना ही। आप देखते रहिए समाचार प्लस।